नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। कल यानी 22 नवंबर को वार्ड 12 के पार्षद श्रीमती सीमा कृष्ण वल्लभ डाबी जी द्वारा वार्ड में चल रहे कार्यों का अवलोकन किया गया। इस दौरान वार्ड 12 के गोविंद कॉलोनी में निर्माणाधीन सड़क का निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान वार्ड संयोजक जितेंद्र जी विश्वकर्मा, कुलदीप सिंह ठाकुर, विशाल जी साहू व अन्य लोग उपस्थित रहे। लोकायुक्त टीम रीवा ने पटवारी को रिश्वत लेते रंगे हाथ पकड़ा है। पटवारी निर्माण कार्य में आपत्ति लगाकर रिश्वत की मांग कर रहा था। इसके पहले भी वर्ष 2013 में आरोपित पटवारी पच्चीस सौ रुपये की रिश्वत लेते पकड़ा जा चुका है। यह कार्रवाई बुधवार को रतहरा स्थित पटवारी के कार्यालय में की गई है। लोकायुक्त ट्रैप अधिकारी की मौजूदगी में 12 सदस्यीय टीम ने कार्रवाई की। रीवा सीधी मार्ग में मोहनिया घाटी पर आवागमन को सुगम बनाने के लिए बनाई गई सुरंग का औपचारिक उद्घाटन दिसंबर माह के प्रथम सप्ताह में संभावित है। Rewa Collector मनोज पुष्प तथा एसपी रीवा ने अधिकारियों के साथ मोहनिया घाटी सुरंग एवं संभावित समारोह स्थल का भ्रमण कर तैयारियों का जायजा लिया। दिल्ली के पालम इलाके में एक व्यक्ति ने अपने माता-पिता, बहन और दादी की गला रेतकर हत्या कर दी। घटना मंगलवार की रात साढ़े दस बजे की है। आरोपी का नाम केशव है और वह ड्रग्स का आदी है। परिवार ने उसे नशा मुक्त केंद्र भेजा था। कुछ दिन पहले ही उसे लेकर आए थे, लेकिन उसकी लत नहीं छूटी। वह नशे के लिए परिवार से पैसे मांगता रहता था। मंगलवार को भी उसने नशे के लिए पैसे मांगे थे। जब घर वालों ने पैसे देने से मना कर दिया तो उसने परिवार के लोगों की हत्या करने का फैसला कर लिया। घर के चारों सदस्यों को अलग-अलग कमरे में ले जाकर उनकी हत्या कर दी। हत्या के बाद आरोपी भागने की फिराक में था, लेकिन उसके चचेरे भाई ने पड़ोसियों की मदद से उसे पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। मृतकों की पहचान पिता दिनेश, मां दर्शना, बहन उर्वशी और दादी दीवानो देवी के रूप में हुई है। बैतूल से छिंदवाड़ा जाने वाली पैसेंजर ट्रेन में आग लग गई। इसमें तीन डिब्बे पूरी तरह खाक हो गए। पूरी ट्रेन को दो हिस्सों में बांटा गया है। गाड़ी थोड़ी देर में छिंदवाड़ा के लिए रवाना होने वाली थी। फिलहाल वह यार्ड में खड़ी थी। हादसा बुधवार दोपहर करीब तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर हुआ। मौके पर फायर ब्रिगेड पहुंच गई। आग बुझाने का काम जारी रहा। फिलहाल आगजनी के कारणों का पता नहीं चल सका है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने खंडवा जिले के पंधाना में आयोजित पेसा जागरूकता सम्मेलन में सहभागिता कर जनजातीय नृत्य का आनंद लिया और जनजातीय कलाकारों को शुभकामनाएं दी। इंदौर में पंडित प्रदीप मिश्रा की शिवपुराण कथा से पहले नगर निगम द्वारा उनके पोस्टर हटा दिए जाने से कांग्रेस भड़क गई।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कृपा शंकर शुक्ला बीच सड़क पर कुर्सी डालकर बैठ गए एवं इसकी निंदा करते हुए नगर निगम के कृत्य को धर्म का अपमान बताया है। कांग्रेस नेताओं ने आरोप लगाए कि नगर निगम के कर्मचारियों ने पोस्टरों को हटाया ही नहीं, बल्कि उन्हें फाड़कर धर्म का अपमान भी किया है। इतना ही नहीं, शोभा यात्रा के स्वागत के लिए लगाए गए भगवा ध्वज भी हटा दिए गए, जो निंदनीय है। कांग्रेस नेताओं ने कहा कि निगम कर्मचारियों से निवेदन भी किया गया कि शोभा यात्रा तक पोस्टर लगे रहने दें, इसके बाद वे खुद ही पोस्टर हटा लेंगे, लेकिन वे नहीं माने। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।